आशा करता हूँ कि आप ये वीडियो पूरा देखेंगे, क्योंकि इसमें आप लोग के सपोर्ट, सजेशंस एंड कमेंट का बहुत ज़्यादा मुझे ज़रूरत है, क्योंकि उसी से मैं बहुत कुछ पता लगा पाऊँगा। एनीवेज, आज जो मेरे साथ हुआ है, लाइक ये चैनल को खोले हुए अब एक साल से ज़्यादा हो चुका है और ऐसा इंसिडेंट आज तक मेरे साथ नहीं हुआ है एंड आशा करता हूँ कि आगे भी ना हो। लेकिन आज जो हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब दर्दनाक एंड काफ़ी ज़्यादा मतलब कैसे बताऊँ आपको नहीं बता सकता। तो चलो आपको लेके चलता हूँ मैं सुबह के आठ बजे और दिखाता हूँ कि तब क्या हुआ, और उसके बाद मैं अभी दिखाने वाला हूँ कि अभी यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ। तो चलिए सुबह के आठ बजे देखते हैं यहाँ पे हुआ क्या था। ऐसा इंसिडेंट हो जाएगा मैं मैंने कभी सोचा नहीं था। बहुत अजीब लग रहा है, I don't know how to explain, मतलब समझ नहीं आ रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या हुआ। और ये इम्पॉसिबल है, ये बर्ड्स ने तो कभी नहीं किया होगा। दिखाऊँ, ऐसा कभी नहीं सोचा था यार। मेरे पॉन्ड में पानी कम है मैं मानता हूँ, क्योंकि मैं फ़िल्टर ला रहा था तो मुझे लगा मैं चेंज करूँगा। सिर्फ एक Oscar दिख रहा है, ओके, वहाँ एक Oscar दिख रहा है। और दिखाऊँ, इन दो पाकुस को आप देखिए यहाँ कैसे आया। पहला सवाल ये है कि यहाँ पे ये दो पाकुस कैसे आए। ढूंढते ढूंढते फिर मुझे एक Pacu यहाँ मिला। देखो, ये बर्ड का काम कभी नहीं हो सकता, क्योंकि बर्ड्स इतने हैवी फिश को इस तरीके से ले नहीं सकते, और वो भी बहुत बड़े बर्ड्स चाहिए अगर भी ले रहे हैं तो। ऑस्कर्स मुझे कहीं नहीं दिख रहे, बाकी दोनों के दोनों मैं ढूंढने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ और मैं देखना भी नहीं चाहता इस तरीके से मरे हुए। पता नहीं अगर, I don't know guys, यहाँ पे सिर्फ एक Oscar है अभी, पता नहीं कि मेरा एलिगेटर भी किधर है। और लाइक मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, मेरा अभी माइंड काम नहीं कर रहा है। मैंने अभी भैया को बुलाया है एंड then पापा को भी बुलाया मैं चेक करने के लिए। नो आइडिया। ये वाला मुझे यहाँ पड़ा हुआ मिला, इसको तुरंत मैंने यहाँ पे डाल दिया है, पर पता नहीं पानी डालना पड़ेगा। थोड़ा एक्टिव है ये, इसका हालत देखो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया है। ऑस्कर्स, सिर्फ एक Oscar दिख रहा है, इतना मेहनत का मेरे ऑस्कर्स, क्या बताऊँ। ओनली वन Oscar बाकी है, अभी एलिगेटर को ढूंढना पड़ेगा, पता नहीं वो भी है कि नहीं। कुछ समझ नहीं आ रहा यार। ये लास्ट Oscar एक ही बाकी है, बहुत बुरा लग रहा है। इस Oscar को मैं यहाँ से निकाल कर पहले कोई पॉन्ड में डाल देता हूँ ताकि आकर मैं इसको ठीक कर पाऊँ। अभी मुझे बाहर अर्जेंटली जाना पड़ रहा है, तो इस Oscar को मैं निकाल के रख देता हूँ एंड वो Pacu को मैं निकाल के रख देता हूँ। एंड यहाँ पर बाकी एलिगेटर को सर्च करना पड़ेगा, वो एलिगेटर मैं सर्च करता हूँ। और सब खाली हो गया है गाइस, पूरा ऐसा बर्बाद जैसा हो गया, क्योंकि मुझे दुख लग रहा है मेरे ऑस्कर्स का और मेरे पाकुस का एंड एलिगेटर, मतलब सभी फिश का। ऑस्कर्स को मैंने सिक्स सेवन मंथ से पाला था, इतना बड़ा हुआ था। एंड ये Pacu थोड़ा फिर भी ठीक हो रहा है यार, बहुत ज़्यादा हर्ट हुआ है बेचारा, समझ नहीं आ रहा कि क्या हो गया। मुझे लग रहा है यहाँ पे अगर बर्ड्स ने हमला किया तो बड़े बर्ड्स ने हमला किया होगा। ऊपर जाली मैं इसलिए लगा रहा था क्योंकि गाइस पानी खाली कर रहा था, फिल्टर आने वाला था, मुझे क्या पता था कि ऐसा हो जाएगा। या फिर तो यहाँ पे कोई कैट्स वगैरह ने हमला किया हो, किसी बड़े जानवर ने, समझ ही नहीं आ रहा है। लाइक पूरा वॉल वगैरह दिया हुआ है, तो ये तो समझ नहीं आ रहा यार। मैं पूरा अंदर अंदर ढूंढ रहा हूँ कि मेरे ऑस्कर्स अगर भी पड़े हुए होंगे बाहर, जैसे कि हमारे पाकुस पड़े हुए हैं, तो मैं उनको बचा लूँ अगर सर्वाइव कर। समझ ही नहीं आ रहा ना कि हुआ क्या। अगर समझ में आता, कुछ दिखता तो, अगर हमने कुछ देखा हुआ होता तो मैं समझता कि चलो कुछ तो हुआ है, बर्ड्स ने लिया या बिल्ली वगैरह। बिल्ली भी यहाँ पे आती नहीं है और उस पॉन्ड में बिल्ली जाएगी ही क्यों। और इतने बड़े बड़े फिश थे यार, छोटे भी नहीं थे। लिटरली गाइस, अगर छोटे फिश होते ना तब भी मैं मानता कि उनको लेकर चले गए या खा गए। मेरा सही में दिमाग काम नहीं कर रहा है, लाइक मुझे समझ नहीं आ रहा कि मुझे क्या रिएक्ट करना चाहिए, बिल्कुल समझ नहीं आ रहा यार मेरे ऑस्कर्स। देखो इस वाले पॉन्ड में तो कुछ प्रॉब्लम हुआ नहीं है, ये तो ठीक है, ढका हुआ था इसलिए एक बार लगता भी है कि ढका हुआ था तो इसलिए हमारे सारे फिश ठीक है, बट सीरियसली इनको मैं इस तरीके से देख ही नहीं पा रहा हूँ। इनको बचाने का कोई हालत ही नहीं है क्योंकि गाइस एकदम मतलब क्या बोलते हैं, मर गए और सूखने लगे। आई थिंक मुझे इनको बरी करना पड़ेगा बिकॉज छोटे से पाला इनको मैंने, छोटे से, आप समझ सकते हो कि क्या बीत रही है मेरे में। सबसे जानने वाली बात यह है कि अब तक फोर फाइव मंथ्स में लाइक उसको तो सेट किया हुआ एट मंथ्स ऐसे हो गए, आज तक ऐसा हालत या ऐसा आज तक ऐसा सिनेरियो कभी हुआ नहीं, इंसिडेंट कभी नहीं हुआ। और ये ओपन भी था दो महीने से आई थिंक, या डेढ़ दो महीने से कभी ऐसा हुआ नहीं। अचानक से वो भी एक दिन में, कल रात को मैं आया था गप्पी चेक करने के लिए, ठीक है, तब भी ये ठीक था। तो आप सोचो सुबह दो घंटे में बर्ड्स ने ये काम कर दिया, लाइक दो यहाँ पड़े हुए हैं, एक वहाँ पड़ा हुआ था जिसको मैंने यहाँ पे डाला अभी, दो ऑस्कर्स गायब है, हमारा एलिगेटर गायब है। ऐसा हो सकता है क्या? लाइक मेरे को तो समझ में नहीं आ रहा है। प्लीज़ कमेंट करना। अभी भैया और पापा भी आके गए, एकदम उनका दिमाग ख़राब हो गया है बिल्कुल। मैंने उनको बोला कि आप जाओ, थोड़ा मुझे वीडियो पहले बनाने दो, मेरे ऑडियंस को मैं बताऊँ कि ये मेरे साथ आज हुआ है आफ्टर अ ईयर। जब से मैंने ये चैनल खोला है उसके बाद से मेरा पहला ऐसा मतलब हादसा है जो बहुत बड़ा हादसा है। मैंने सारे जगहों पे चेक कर लिया, मेरा वो Pacu तो चलो यार सर्वाइव करने लगा, लेकिन इसको हील होने में टाइम लग जाएगा यार, बहुत ज़्यादा उसका बॉडी में स्क्रैचेस है। एंड Oscar कहीं नहीं दिख रहे हैं मेरे टाइगर ऑस्कर्स, जो इतने सुंदर और इतने बड़े हुए थे, किसकी नज़र लग गई, नो आइडिया। कहीं तो दिख जा यार, पर मरा हुआ मुझे मत दिखा क्योंकि मैं वो नहीं देख पाऊँगा सीरियसली। या फिर तो दिखाओ ही मत, अगर ज़िंदा है तो ही दिखाओ, हाफ भी ज़िंदा है ना दिखा दे, मैं बचा लूँगा। ऊपर से यहाँ पे इतने जंगल वगैरह भी हो रखे हैं ना इधर, तो समझ में भी नहीं आता है। एक सिनेरियो आपको बताता हूँ, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे आया, मान लो कि पानी का लेवल अभी इतना है, ठीक है, तो अगर भी बर्ड यहाँ पे आता है, ठीक है, मान लो कि चलो तीन चार बर्ड्स भी आए, उन्होंने खूब चेस किया, चेस करके उन्होंने मतलब कि अपने चोच में कोई भी बर्ड को लिया, लेकिन यहाँ पे क्रेन के अलावा कुछ आता नहीं है, लिया एंड देन वो उड़ने की कोशिश की तो यहाँ जाके गिरा, ये दोनों यहीं पे पड़े, ग्रेट, एंड देन एक वहाँ पे जाके गिरा और Oscar दोनों गायब। मतलब इतने वेट वाले फिश को वो यहाँ से उड़ाते हुए ऊपर से इतने मतलब कि ये ऑब्स्टिकल्स के बावजूद यहाँ से निकलते हुए बाहर निकल गए।
पता नहीं। और अगर एक और चीज़, अगर इन लोगों ने इनको यहाँ पे फेंका तो इनको खाया क्यों नहीं? नोचना तो चाहिए ना कम से कम, या फिर तो मान लो कि इनके आँख वगैरह या कुछ तो ट्राई करते लेने के लिए, पर यही क्यों पड़े हुए हैं? साथ में ये वाला Pacu भी क्यों? Pacu का साइज़ बड़ा था इसीलिए ये क्या हुआ, मतलब वो ले क्यों नहीं पाए? चलो लिया नहीं तो खाना तो चाहिए था उनको कम से कम, यहाँ पे कम से कम नोचा हुआ तो होना चाहिए था, है कि नहीं? बाकी बर्ड्स आके हमला करते, कोई बर्ड भी नहीं आके हमला कर रहा है यार, तो ऐसे कैसे हो सकता है? ये चीज़ मुझे हजम ही नहीं हो रही है। एंड Oscar दोनों तो गायब हो गए, एक Oscar यहाँ पे है एंड एलिगेटर तो दिख नहीं रहा है, एलिगेटर को नीचे उतर के मुझे देखना पड़ेगा। तो बहुत सारे सवाल है यार, क्या करूँ मैं। मैं Oscar को स्लोली, यार एक ही Oscar मेरा तो बचा है अभी, पहले इसको ले लेता हूँ मैं। बहुत हर्ट हुआ है, बहुत हर्ट हुआ है यार। ये फिश स्ट्रॉन्ग है, नहीं बस सर्वाइव कर जा भाई, तू जा, सर्वाइव कर जा तू यहाँ पे पहले, फिर मैं ट्रांसफ़र करता हूँ। Oscar को उठा लिया है, पहले मैं देखना चाहता हूँ अगर तुमने हमला किया है तो इस Oscar पे भी हमला करना चाहिए ना। इसका तो, इसके तो बॉडी में मुझे वैसा कुछ थोड़ा बहुत तो लगा है, लग रहा है, पर पता नहीं क्या हुआ होगा, मतलब कि ऑब्वियसली, लेकिन ज़्यादा हर्ट तो दिख नहीं रहा है, ये थोड़ा सा लग रहा है। गाइस बताना, ये बच गया होगा शायद अगर भी बर्ड्स ने हमला किया होगा, आई थिंक, पता नहीं। तो ये सिर्फ एक सर्वाइवर है, मेरे बाकी दो ऑस्कर्स गायब है। लेट मी ट्रांसफ़र, जाओ रे भाई। ये जो पॉन्ड है पूरा खाली है अभी, एलिगेटर तो दूर दूर तक दिख नहीं रहा है रे, पानी भी कम है, दिख जाना चाहिए था ना अभी तक हमें। मैं अभी यहाँ पे उतरूंगा, एलिगेटर को सर्च करूंगा, इन सब ड्रिफ्टवुड वगैरह को निकाल दूंगा, इसको साफ़ करके इस पॉन्ड को फिलहाल के लिए सील कर दूंगा जब तक कि मेरा फिल्टर ना आ जाए। और फिल्टर आने के बाद फिर इसको फुल करके हमारे जो दो तीन फिश बच्चे हैं उनको डालेंगे एंड पूरा इसको कवर कर देंगे। इसके बाद देखते हैं, नए फिश लाना है, लेकिन गाइस एकदम अभी तो मतलब क्या बोलूँ, इतना साल का मेरा जो Oscar है, नए फिश तो ज़रूर से लाना है, लेकिन यार ये चीज़ बहुत बहुत बुरा हुआ, सीरियसली बहुत बुरा हुआ। मैं नीचे जाकर थोड़ा सा एलिगेटर को भी सर्च कर लेता हूँ कि एलिगेटर और बाकी कुछ फिश हमारे यहाँ बचे हैं या नहीं, क्योंकि पानी तो इतना ग्रीन है यार, फिर भी किस तरीके से यहाँ पे अटैक कर सकता है वो समझ नहीं आ रहा है। तो चलो पहले चलता हूँ नीचे एंड सर्च करता हूँ मैं एलिगेटर को, होपफुली वो मिल जाए यार। दोस्तों मैंने अपने फ़िश को तो फेंक दिया है, क्या करें, वहाँ पे मैंने बरी कर दिया है, ठीक है। दो ऑस्कर्स तो मिले नहीं, दो पाकुस मिले थे। यहाँ पे मैंने अभी अभी क्लीन किया है, लेकिन मुझे बिल्कुल भी एलिगेटर दिखा नहीं, सब ड्रिफ्टवुड मैंने बाहर निकाल लिया है।
और क्लीन भी कर दिया है। लेकिन दोस्तों एलिगेटर का कोई अता पता नहीं, शायद एलिगेटर भी आई थिंक गायब हो चुका है। अब तो ये बिल्कुल श्योर हो चुका है कि एलिगेटर भी यहाँ से गायब हो चुका है। एलिगेटर, दो ऑस्कर्स एंड एक Pacu, नहीं दो पाकूस, फिर यहाँ पे शार्क थे वो भी, एंजल्स थे दो। तो ये बहुत बड़ा लॉस है और ये कैसे हुआ ये प्लीज़ आप लोग देखिए, मैंने आप लोग को पूरा डिटेल में बताया हुआ। जो भी सजेशंस है गाइस, कुछ भी एक्सपीरियंस किया होगा प्लीज़ बताइए ताकि मुझे हेल्प मिले, क्योंकि आप पुलिस तो नहीं बुला सकते राइट, क्योंकि यहाँ पे आप लोग की मदद से ही मैं थोड़ा बहुत इन्वेस्टिगेट कर पाऊँगा। अभी और कुछ दिखा देता हूँ आप लोग को मैं। वैसे इस पॉन्ड को मैं अभी बिल्कुल यूज़ नहीं करूँगा, मेरा फिल्टर आ रहा है चार पाँच दिनों में, फिर सम्प बनाकर यहाँ पे मैं डालने वाला हूँ लाइक एक्सटर्नल फिल्टर, एंड फिर उसको ढक देंगे, पूरा कवर करेंगे, पानी यहाँ से पूरा निकाल के साफ पानी डाल के फिर उसको साइकिल होने देंगे एंड फिर यहाँ पे नए फिश डालेंगे। सजेस्ट करना कि क्या फिश डालें और इस बार एक्स्ट्रा प्रिकॉशन डालकर पर पूरा कवर करके इसको बनाना पड़ेगा। साथ ही में गाइस यहाँ पे मैं पानी डाल रहा हूँ, इसको भी ठीक करना है मुझे, यहाँ पे भी फिल्टर आ जाएगा। और ये तो ठीक है, यहाँ पे सारे फिश हमारे बिल्कुल सही है, पत्ते वगैरह गिर गए तो यहाँ पे भी एक्सटर्नल फिल्टर आ जाएगा। वैसे ये पॉन्ड सारे ठीक है, यहाँ पे कुछ हमला नहीं हुआ या कुछ नहीं हुआ, ये पॉन्ड तो सब ठीक है। बच्चे वगैरह यहाँ पे हैं, मैं यहाँ पे ढक दूंगा, ऊपर नेट लेकर आऊँगा कल और नेट से इस पॉन्ड को इस पॉन्ड को मैं ढक दूंगा। बैकयार्ड में अच्छे अच्छे फ्लावर्स भी खिले हैं, लेकिन यार मेरे को मन ही नहीं कर रहा है क्योंकि आज जो हुआ है ना उसके वजह से दोस्तों मूड पूरा ऑफ हो चुका है मेरा। एक अच्छा सा सनफ्लावर भी खिला हुआ है और ये बिल्कुल हमारे पॉन्ड के सामने ही था और ये पॉन्ड आज बिल्कुल खाली हो चुका है। तो दोस्तों आप लोगों को मैंने पूरा इन डिटेल में दिखाया हुआ है कि कैसे क्या हो सकता है, जो मेरी थिंकिंग है, मेरी पॉसिबिलिटीज़ के हिसाब से मैंने जो सोचा है। अभी आप लोग भी बताना यार कि क्या हो सकता है, समझ नहीं आ रहा है। यहाँ पे इतने बड़े बर्ड्स नहीं है, क्रेन है वो भी एक दो ही रहेंगे, इतने तो हमने कभी नहीं देखा है। बर्ड्स का तो ये कोई सवाल ही नहीं उठता है। और अगर बर्ड्स ने काम किया भी होगा ना, एक मछली जाएगा दो जाएगा, इतने सारे, आर यू किडिंग मी? मतलब ये दिमाग में नहीं बैठ रहा है। एंड सेकेंडली अगर यहाँ पे बिल्ली भी आती है ना तो कम से कम एक बिल्ली से तो काम नहीं चलेगा। एक बिल्ली क्या पाँच पाँच मछलियों को खा जाएगी, अब मार के फेंक देंगी क्या? वो इतना एंजॉय कर रहे हैं मछलियों के साथ, समझ नहीं आ रहा। कम से कम दो तीन बिल्लियाँ तो चाहिए ना, और हमारे आसपास होंगे शायद दो तीन बिल्लियाँ, मुझे नहीं पता। तो बर्ड्स या बिल्ली या कुछ और, आई हैव नो आइडिया। जो भी आप लोग को लगता है कमेंट करना, मैं पढ़ूंगा एंड मैं ट्राई करूंगा कि कुछ और सोचने के लिए कि क्या हो सकता है यहाँ पे, क्योंकि मुझे तो पल्ले ही नहीं पड़ा और मेरे घर वालों को पल्ले नहीं पड़ा, क्योंकि हम लोगों ने खुद आंखों से नहीं देखा तो हम किसको क्या ब्लेम कर सकते हैं राइट। ये रेनोवेशन में जा रहा है और ये अच्छे से बन के आएगा। आप लोग सजेस्ट करेंगे इसमें क्या फ़िश डालना चाहिए। एंड इस बार जो होगा ना, क्योंकि ये अभी एक साल में ऐसा मेरे साथ हुआ पहली बार, इस बार ऐसा प्रिकॉशन लूँगा कि लोग देखते रह जाओगे। Anyways I am very sad but bye, take care. कुछ नहीं वीडियोस लेके जल्दी वापस आता हूँ। बाय।